रविबार राच चोरों में चटकाई चार सुने घरों के ताले कराहल थाने के ठीक सामने बिजली ओफिस को भी बनाया निशाना कबर कराहल से हैं जहां आए दिन कराहल में हो रही चोरियों की घटनाओं से पुलिस महके में कि सुरक्षा विया वस्थापल सवाल खड़े हो रही हैं हर कोई ये जाना चाह रहा है कि आखिर ये कौन लोग है जो पुलिस को चुनाओती पर चुनाओती देख रोज ताले चटका रहे हैं पुलिस की पकर से भी दूर बने हुए हैं चोर कभी दुकान कभी गुम्टी तो कभी सुने मकानों को बना रहे हैं निशाना पुलिस का इन बदमाश्यों को कितना भै हैं इस बात का अंदाजा आप इसे से लगा लीजे कि चोरों ने थाने की ठीक सामने स्थित पिजले विभाग के कारेले के भी ताले तोड़े हैं और संचय निकुंज की और जाने वाले रास्ते पर थाने से महस पासो मिटे दूर स्थित पर योजना की सरकारी आवासों में निवासरत रूपी खान संतोष धाकर महेश सुलंकिय वदिप शिवास्तव के घरों की कुंदिय वताले तोड़ दिये गए हैं थाने प्रिभारी ने बताया की घटना देखकर ड़कता है कि ये कोई शाते चुरों का काम नहीं यहीं के खोल कर ही चले गए उन्हें वहाँ कुछ नहीं मिल पाया आपको ये सुनकर हरानी होगी कि एक तरह तो पुलिस बड़ी मुस्तेदी से अपनी रात्रे गश्ट कर रही है तो वहीं दोसे तरह ये बदमाश भी बेख़ॉफ हो कर चोड़ी की घटनाओं का अंचाम देने में पीछे नहीं हट रही है फल्हाल तो पुलिस किसी को नहीं पकड़ पाई है मगर थाना प्रभारी क्या रहे हैं कि आज सुबे से ड्यूटी पर बाहर आया हूँ थाने पहुचते ही आज ये कुछ संदिक्दों से कड़ी पूचता चुक करके इन बदमाशु को गरफतार कर म मामले का खुलासा कर दिया जाएगा देखिए कराहल से समवादाता अमित कुमार शिवास्तफ की रिपोर्ट अंदर भी एक फूरा अगज्वा पूरा और गया तो कुछ है नहीं जागा मेरा सब्सक्राइब बाहर कि जरूरी फाइल पर गारा भी रखी होंगी आँ पर फाले हैं को जिक्कद में फाल्सलर बगरा है कुछ ऐसकुत कितने हैं और ये एवारदात्स पास के कितने गरों मे नाट कर दो लोग और जिनके अचोरी यह बोबी मतलब चले गए हूंगे सनीवार को यहां यानि बंद थे वो कमरें कमरें बंद गरों को निशाना बनाया गया बंद गरों को निशाना बनाया गया गया हुआ